हेलो गाइज वेलकम टूप कुप विद प्रतिवाश्य भरे तो चलिए फ्रेंट्स आज हम लोग बनाएंगे रोटी वाले तवे पर यानि लोहे के तवे पर चीज सैंडविच फ्रेंट्स लोहे वाले तवे पर बहुत ही आसानी से चीज सैंडविच बन जाता है इसके लिए बिलकुल भी हमें नॉन स्टिक तवा की जरुवत नहीं पड़ती है और बहुत ही अच्छा सैंडविच बनता है और नहीं यहां पर आपको ग्रिल की जरुवत पड़ती है तो चलिए सैंडविच बनाना शिरू करते हैं तो यहां पर आप लोग ले लिजे चार ब्रेट की स स्लाइस और दो चीज स्लाइस एक मीडियम साइच का प्याज इसको बारी काट लीजे थोड़ा साध रख हरी मिर्च दन्या की पत्ती इन सिब चीजों को काटकर आप लोग रख लीजेए अब यहां पर मैने अबले आलू लिए हैं थोड़ी से मसाला बनाने के लिए आलू क तो चार से पांच मीडियम साइच के आलू बाल कर ले लीजे आप लोग अब सबसे पहले हम आलू का मसाला तयार कर लेंगे तो यहां पर गैस पर एक पैन रख दीजे और इसमें थोड़ा से सरसू का तेल डाल दीजे दो तीन टेबल स्पून अब तेल गरम हो जाए तो उस प्याज के पका लेजे बस प्याज में थुड़ा से कलर आने लगी इसके बाद आप लोग आलू डाल दीजे इसमें फिर्ट्स आलू को अच्छे से मैश कर लेना है हमको इसके लेखे हमने आलू को बहुत अच्छे से मैश करके रख लिया था अब प्याज के साथ आलू को इस तरह से मिक्स करते हुए अच्छे से चलाएंगे ताकि हमारे आलू में अच्छे से प्याज मिट्स हो जाए और अब इसमें डालेंगे हम स्वाद के अन्वजार नमक तो यहां हम डालेंगे एक च्पूटा चंबश नमक आप लोग जिसे साफ से बनाएं उसी साफ से नमक डाल दें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा का पाउडर यहाँ पर आप लोग भुने हुई जीरा का पाउडर हमेशा घर पे भून कर पीस कर रख लीजे क्योंकि वह बहुत ही काम आता है और किसी भी चाट में डालिये आप लोग बहुत ही टेस्टी लगता है तो यहाँ पर मैंने डालिये थोड़ी से धन्यागी पत्ती और थोड़ी से फ्रिस्पुदीने की पत्ती यह डालीए पुदीने का सीजने तो थोड़ी से डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर अब चलिए दो दीन मिनट आलोग उसी तरह से चलाते हुए भून लीजिए और इसमें आप अमचूर का पाउडर डालना चाहते हैं तो डाल दीजिए बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता इसका देखी फ्रेंट्स हमारा मसाला बन गया था और हमने फ्लेट में फैला कर उसको लगा लेजे या घर पे कोई चटनी रखियो अगर टमाटर की या कच्छे आम की चटनी तो भी लगा सकते हैं जिसमें यहां पर लगा रही हूं कच्छे आम की चटनी मेरे पास वो पहले से बने रखी थी तो मैं उसी को लगा देती हूँ अब यहां पर आलो का मसाला हम आलो का मसाला बहुत ही टेस्टी बनता है आप इसके और भी सारे स्नेक्स बना सकते हैं जैसे कि आप इसके आलो बंडे बना सकते हैं ब्रेड पकोड़े भी बना सकते हैं ड्रेड रोल भी बना सकते हैं तो यह आलो का मसाला होता है तो बहुत सारे नास्ते इस आलो से बन जा अब देखिए मैंने दू ब्रेड में आलू का मसाला लगा लिया है अब हम दोनों ब्रेड में एक एक ची स्लाइस रख देंगे इसी तरीके से कोई कोई ची स्लाइस थोड़ी सी गीली टाइप ही होती है तो थोड़ा खोलने में इसको दिक्कत हो जाती है तो यह ची स्लाइस थोड़ी सी हलकी से गीली जासी थी फ्रेंट्स यह देखिए हमने ची स्लाइस यहां पर रख दी है अब उपर से एक साधा ब्रेड भी रख देंगे और इसी तरी से इसको भी तयार कर लेंगे यह देखिए हमने दोलों ब्रेट की उपर जी स्लाइस रख दिया है अब इस ब्रेट की उपर भी हम एक साधा ब्रेड लाई देंगे इस तरेestyle के से तो चलिए उमारी bread तयार है, sandwich बनने के लिए, तो चलिए अब sandwich भी बना लेते हैं, तो यहाँ पर लोहे का तवा हमने गरम होने के लिए रख दिया है friends, यह रोटी बनाने वाला तवा है, बस थोड़ा सा हमने घी डाला है इसमें पहले से, और बस हलका सा घी गरम हो जाए, तो bread को सिखने के लिए रख दीजे, sandwich को, बस दोलों तरब से प्रेस करते हुए, सेख लेना है, और सबसे पहले आपको, जिस साइड हमने आलू रखा था ना, उस साइड को नीचे रखना है पहले, इसके बाद हम पल्टा देंगे, तो जिस साइड हमने चीज रखा था, बाद म साइड को सेखेंगे, और इसको दबा दबा कर दोलों तरब से क्रिस्पी होने तक सेख लेंगे, बस एक से दो मिनट के अंदर, आपको sandwich बन कर तिक दम तयार हो जाएगा, और इसका cheese बहुत ही अची से मेल्ट हो जाता है, friends, एक दो मिनट के अंदर, तवे में सेखने से भी cheese बहुत अची से मेल्ट होता है, तो आप लोग तवे में बहुत ही असानी से sandwich बना सकते हैं, कोई भी type का sandwich आप तवे पर आसानी से बना सकते हैं, ग्रिल हो चाहे ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कि हमार पस ग्रिल नहीं है, तो हम अच्छा sandwich नहीं कहा सकते हैं, आप तवे पर भी बहुत ही अच्छा sandwich बना कर त्यार कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है, फ्रेंट सी, तो जरूर बनाएए आप लोग, इस तरीके से sandwich, और क्योंकि यह cheese वाला है, तो यह बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, और बच्चे तो बहुत पसंद करते हैं यह cheese sandwich, तो चलिए इसी तरीके से हम दूसरा sandwich भी अपना सेख लेते हैं, बस दोन तरफ से अच्छी से सिख जाए, तो आपने का देखिए, इसका cheese किस तरह से मेल्ट हो रहा है, बहुत ही टेस्टी sandwich लगता है, फ्रेंट सी, तो चलिए अब दोनों sandwich को हम भी से कट कर लेत हैं, इसको sandwich का सेब देते हैं, बस जिस spatula से हमने सेका है, उसी से कट कर लेंगे, बहुत ही आसाने से कट हो जाता है, यह था में चाकू से भी काटने की ज़रत नहीं है, यह देखिए हमारा sandwich कट गया है, यह देखिए, चीज कितना बढ़िया दिख रहा है, और खाने में भी सेब देखने में लग रहा है, इतना टेस्टी खाने में भी लगता है, यह सेड़ुच की तो जरूर ट्राइं की जिएगा, इस सेड़ुच की रेसिपी को, तो लिजे हमारे दोने सेड़ुच हैं पर हमने काट ली हैं, नो तो भूद है यहां तो चलिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं तो जी देखिए हम ने इसको सफिए हैं टमट्टो केचप की साथ सांद्विछ बहुत अच्छि लगते हैं तो आप लोग इसिह तरीगी से सर्फ कीजिए और एंजॉइ कीजी सेंडविश को और बच्यों कर तो लाइक कीजिए इस सब के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो फिर मिलते हैं एक नए रेस्पी के साथ तब तक के लिए जै हैं जै भारत